कोतडी कस्पे में उपखंड कार्याले के सामने गती से आ रहा एक गैस सिलेंडर से भरा टेम्पू स्टेरिंग फेल हो जाने के बीच सड़क पर पलड़ गया गडिमत रहे कि इस दोरान उपखंड कार्याले से निकलने वाले लोग वा सड़क से गुजर रहे रहगेर चपेट में आने से बच गया वरना बड़ा हादसा हो जाता पलड़े के दोरान टेम्पू में गैस से भरे सिलेंडर रोड पर भिखर गया एक आएक हुए इस घटना से वहाँ पर मौझूद लोग वा रहगेरों में अफरा तफरी मच गयी लोगों ने दोर कर टेम्पू चालक को बहर निकाला टेम्पू बिजली विभाग कारinner के पास से रवान होकर गैस एज़ूंसी पर जा रहा था जोब खंकार messenger के सामने पलट गया टेम्पू पलटने से हाथ पैर फूल गया लोगों ने दोड़ कर चालक को टेंपू से बाहर निकाला, लोगों ने गैस एजंसी संचालक पर कंडम वाहनों को उपयोग में लेने का आरोप लगा है कस्बेवासियों ने गैस एजंसी संचालक से खटारा वा कंडम वाहन हटाने की मांग की है कोटडी कैस एजंसी पहले भी विवादों में रह चुकी एजंसी संच्चालक से परिसान होकर एक आदमी टावर पर भी चड़ चुका है घटा के बाद मौके पर पहुंची पुलिस से टेंपो को ठाने ले गई